आपको Indri Anaj Mandi के हालात को लेकर एक रिपोर्ट दिखाते हैं।
हम इंद्री की अनाज मंडी में हैं और आप देख सकते हैं कि मेरे पीछे जो यह शेड है जिसमें जहां पर धान जो है की बोरियां लगी हुई हैं, पूरा का पूरा यह शेड भरा हुआ है और जिस दिन से खरीद शुरू हुई उससे पहले ही यह शेड भर चुका था, क्योंकि इसमें जो अनाज है वो सभी उन व्यापारियों का लगा हुआ है जिन्होंने धान की खरीद कर ली थी। आज तक उसकी लिफ्टिंग नहीं हुई, लेकिन आज जैसे ही तेज बारिश हुई उसकी वजह से काफ़ी समस्याओं का सामना किसानों को करना पड़ा। और आप देख सकते हैं कि ये धान इसकी खरीद हो चुकी है और ये गिल्ली हो गई है और इधर अभी ये लिफ्टिंग का कार्य भी शुरू किया गया है, लेकिन काफ़ी संख्या में इस प्रकार से धान का भीग जाना कहीं ना कहीं व्यापारियों का भी इसमें नुकसान है। और सबसे बड़ा नुकसान अब की बार जो हुआ है वो है किसानों का हुआ है, क्योंकि किसान धान लेकर के आते हैं और उसको बाहर डालना पड़ता है मजबूरी में, और मजबूरी में जब धान को बाहर डालते हैं तो आज सुबह भी हमें देखने को मिला कि एक किसान की धान जो है पानी के अंदर बह गई थी। और हमारे साथ किसान है सुरेंद्र जी, उनसे बातचीत करना चाहेंगे कि आखिर प्रशासन की इतनी ढील क्यों है? जी,
प्रशासन की तो डील ये है जी, जो सेट के नीचे है ना वो व्यापारियों का माल है, कम से कम वो सबसे पहले उठाना चाहिए, क्योंकि अब तो मंडी में भीड़ भी इतनी नहीं है, क्योंकि जमींदार का बारिश की वजह से ना तो माल आ रहा, जो माल आ रहा तो जो जमींदार का माल आया वो बाहर डाल रहे हैं, वो भीग रहा है, उसमें जमींदार का ही नुकसान है। जो ये बोरियों में है ना, ये भी अभी तो जमींदार का है, जब इसको उठाएंगे तभी इसकी पेमेंट आएगी, जब तक इसको नहीं उठाएंगे तब तक तो इसकी पेमेंट भी नहीं आती। तो इसमें जमींदार का ही नुकसान है जी सारा। जो भी सेट के अंदर जितना भी माल डंगे लगी हुई है पहले दिन से है ये, क्योंकि ये सबसे पहले उठना चाहिए ना, अभी तक नहीं उठा, इसका प्रशासन का कोई ध्यान ही नहीं है इसकी तरफ।
तो काफ़ी धान जो था, जैसे आज बारिश हुई, कल से बारिश हो रही थी, कुछ धान जो है लोगों का इसमें पानी में बह गया। क्या कहें?
हाँ, पानी में भी बहा है जी, लोगों का ही नुकसान है। मार्केट कमेटी वाले सचिव हैं वहाँ पे मैसेज डाल देते हैं, एक ग्रुप बना रखा है इन्होंने, भाई इस उस आड़ती पे कार्रवाई होगी जिसका माल बिकेगा, तरपाल चाहिएगी, तरपाल बीस तीस थोड़ी ले आएगा आड़ती, वो तो इनका मार्केट कमेटी वालों का काम है, भाई यहाँ से माल उठवा दे, अंदर साइड में माल डले, वो बिकेगा ही नहीं, पर इसकी तरफ किसी का ध्यान ही नहीं है।
जी बिल्कुल, मंडी प्रशासन का इस ओर ध्यान नहीं है, जिसका खामियाजा किसान को भुगतना पड़ता है। आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से ये जो बोरियां बाहर लगी हुई हैं और जब तक यह नहीं उठती तो यह किसान का ही माना जाता है। और इस प्रकार से व्यापक स्तर पे जो है यहाँ पर मंडी की तरफ से कोई व्यवस्था नहीं की गई। बद से बदतर हालात जो हैं Indri Anaj Mandi के हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कि ये बोरियां भी बिल्कुल गीली पड़ी हैं और यह गिल्ला अनाज अब कैसे यहाँ से इसकी लिफ्टिंग होगी, यह भी सोचने वाला विषय है, क्योंकि इस तरह से अगर प्रशासन इसकी ओर ध्यान देता या शेड खाली होते तो किसानों को किसी प्रकार की समस्या का सामना नहीं करना पड़ता। इंद्री से JantaTv के लिए विजय कंबोज।